हेलो दोस्तों, आज मैं आप लोगों को SBI smart app के थ्रू ट्रेडिंग करना बताऊंगा। अपने मोबाइल में ऐप को ओपन करें। ओपन करने के बाद इसमें क्लाइंट कोड, पासवर्ड और पेन नंबर डालें। ये सब डालने के बाद आपकी इस SBI smart app open हो जाएगी और कुछ इस तरीके से दिखाई देगी। इसमें मैंने अपनी watchlist को ऐड किया है। अगर आपकी watchlist ऐड नहीं है तो ये ब्लैंक दिखाई देगी। इसके बाद SBI smart app के जो ऊपर टास्क बार दिया गया है उसको आप टच करें। टच करने के बाद बाएं साइड आपको अलग-अलग ऑप्शन दिखाई देंगे। इनमें से सबसे पहले हम account ऑप्शन में जाएंगे, क्योंकि ट्रेडिंग करने के लिए पहले आपके account पे पैसे होने चाहिए। तो जैसे ही हमने account ऑप्शन में गए तो उसमें आपको दिखेगा फंड लीन और डीपी लीन। फंड लीन को क्लिक करते ही हमारे पास अलग-अलग ऑप्शन आएंगे, जैसे fund lien, fund transfer, fund unlien और फंड विड्रॉल। तो इसके लिए सबसे पहले हम fund transfer में जाएंगे। fund transfer को ओके करते ही आपकी बैंक डिटेल कि आपने कौन से account से किस में करना है, नेट के थ्रू करना है, पर्सनल बैंकिंग के थ्रू करना है, कार्ड के थ्रू करना है, तो आप इसको सिलेक्ट करके लॉगिन करेंगे और जितना आपने fund transfer करना है अपना fund transfer करेंगे। ये fund transfer करते ही आपके ladger balance में आ जाएगा और आप इसके थ्रू ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो ट्रेडिंग करने के लिए सबसे पहले हमको क्या करना है, अपनी watchlist में आना है। अगर आपके पास watchlist नहीं है तो आपने किसी भी शेयर जिसको ख़रीदना है उसको आपने सर्च करना है। सर्च करने के बाद उसको एनएससी या बीएसई पे जाना है, जिसका भी हो, जिसके भी हो अंदर आता है। तो जैसे यहाँ पे देख रहे हैं हमने एसबीआई इनको किया, एसबीआई इन हमारा क्या एनएससी के अंदर आता है और एसबीआई इनको जैसे ही हमने ऐड किया तो वो क्या हो गया है, यहाँ पे खुल गया है। उसके एक शेयर की कीमत यहाँ पे वन सेवेंटी एट रुपये दिखाई दे रही है। तो हमने डाला कि क्वांटिटी हमको कितनी खरीदनी है, buy करना है, delivery है, intraday है, limit में खरीदना है, डे में, market वैल्यू में खरीदना है। इस हिसाब से हम अपने शेयर को सिलेक्ट करेंगे, क्वांटिटी फीड करेंगे और अगर limit में खरीदना है तो उसका प्राइस फिक्स करेंगे। जैसे यहाँ पे शेयर है 178.25 का, मैंने लिखा 178.20, यानी कि जब ये शेयर की कीमत 178.20 में आएगा तो ये ऑटोमेटिक buy हो जाएगा। इसके बाद हम चलते हैं market वैल्यू पे। market पे सिलेक्ट करते ही हमको केवल क्वांटिटी डालनी है शेयर की और वो उसी प्राइस पे buy हो जाएगा जो उसकी वैल्यू। watchlist में किसी कंपनी को ऐड करने के लिए प्लस के सिंबल पे जाएं और कंपनी का नाम सर्च करें। कंपनी का नाम सर्च करने के बाद जैसे ही हम कंपनी का नाम लिखेंगे हमें कंपनी दिखाई देगी और उसमें से उस कंपनी को सिलेक्ट करके डन कर देंगे और वो कंपनी हमारे watchlist में आ जाएगी। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं कि एनसीसी हमारी watchlist में आ गई है। इसके बाद हमारा काम है शेयर को बेचना, तो हम सेल ऑप्शन में जाएंगे। उसके बाद limit में, limit में जाने के बाद हमें शेयर की क्वांटिटी को ऐड करना है और कितने में शेयर को बेचना है उसको प्राइस में एंट्री करना है। जैसे मैंने यहाँ पे प्राइस एंट्री किया 5.50, तो जैसे ही शेयर का वैल्यू 5.50 पहुँचेगा ये सेल हो जाएगा। इसके बाद हम चलते हैं market. Market को सिलेक्ट करने के बाद जो शेयर की वैल्यू है market में उसी पे वो क्या हो जाएगा, सेल हो जाएगा। इसके बाद आते हैं हम account पे। account में फंड लीन और डीपी लीन जो आप देख रहे हैं इसमें एक ladger balance है और एक lien amount है।
अगर हमारा lien amount ledger balance में ट्रांसफ़र नहीं हो रहा है तो इसके लिए हमको एक दिन का वेट करना पड़ेगा, अदरवाइज़ हमको ब्रांच में फ़ोन करना पड़ेगा या हेल्प डेस्क में मेल करना पड़ेगा। इसके बाद हम चलते हैं back office में। back office को क्लिक करते हैं हमको ऑप्शन दिखाई देंगे। तो सबसे पहले हम ऑप्शन में चलते हैं अपने trade log के अंदर। trade log के अंदर जाते ही
हमें कुछ इस तरीके से ऑप्शन दिखाई देंगे, जैसे ladger balance, ट्रेड हिस्ट्री। अभी हमको ट्रेड हिस्ट्री पे जाते ही हमको ट्रेड अगर हिस्ट्री को देखना है तो हम सबसे पहले trade log को सिलेक्ट करेंगे। trade log को सिलेक्ट करने के बाद हमने पीरियड के फॉर्म पे जाना है और कहाँ तक या कहाँ से हमने ट्रेड को चेक करना है वो हमको सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद हमने ओके करना है और ओके जैसे ही हम करेंगे तो हमें जो डेट हमने जहाँ से जहाँ तक सेलेक्ट की है वहाँ तक का हमको trade log दिखाई देगा। जैसे कि आप देख सकते हैं कि हमने 2020 अप्रैल से लेके जून तक की ट्रेड हिस्ट्री सेलेक्ट की है, तो ये रही अप्रैल से लेके जून तक की ट्रेड हिस्ट्री। इसके अंदर दिखाएगा कि आपने कब कितने कितने शेयर खरीदे और कितने बेचे। ये पूरी एक ट्रेड हिस्ट्री आपको एक साथ दिखाई देगी और जो आपने ट्रेड बेचे हैं वो आपको रेड कलर पे दिखाई देंगे। इसके साथ दूसरा ऑप्शन आता है आपके साथ ट्रेड हिस्ट्री के साथ ladger balance. Ledger balance के अंदर आपको दिखाई देगा कि आपने कितना पैसा विड्रॉल किया, कितना डेबिट किया और कितना क्रेडिट किया। ये पूरे ऑप्शन आपको इसके अंदर दिखाई देते हैं कि आपने अपने account से कितना इसमें ट्रांसफ़र किया है और कितनों के आपने शेयर खरीदे और आप कितना बैलेंस बचा हुआ है।
दोस्तों, please subscribe my channel for new videos and thanks for watching.